aaj tak radio सुनता है सारा जहाँ।
हेलो, गुड मॉर्निंग। 4 अक्टूबर की सुबह हो चुकी है, दिन है बुधवार। मैं ख़ुशबू कुमार लेकर हाजिर हूँ aaj ka din podcast. उत्तर प्रदेश को बांटने का जिन फिर से बाहर निकल आया है। BJP नेता और केंद्रीय मंत्री संजीव बलियान ने पश्चिमी UP को अलग राज्य बनाने की मांग कर दी है।
मैं खोल के कहता हूं हमेशा पश्चिम उत्तर प्रदेश अलग बनना चाहिए, मेरठ की राजधानी होनी चाहिए।
तो आज के दिन की शुरुआत इसी खबर से करेंगे और बताएंगे कि UP को बांटने के मुद्दे पर भाजपा क्यों दो हिस्सों में बटी हुई है। उधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल तेलंगाना के निजामाबाद में चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने chandrashekhar rao को कुछ इस तरह निशाने पर लिया।
वो दिल्ली मुझे मिलने आए, बहुत बढ़िया मुझे शाल उड़ाई और इतना प्यार दिखाया, इतना प्यार दिखाया, ये kcr के कैरेक्टर में ही नहीं है।
तो इन हमलों के पीछे क्या स्ट्रैटेजी है और कैसे इसका फायदा कांग्रेस भी उठा ले जा सकती है, समझेंगे। और जाने से पहले ये भी बताएंगे कि मात्र एक साल के भीतर भारत में एवरेज इंटरनेट स्पीड चार गुना तेज़ करने में किसका हाथ है और जम्मू कश्मीर इस लिस्ट में सबसे ऊपर कैसे है। लेकिन रोज़ की तरह पहले सुनते हैं 60 सेकेंड्स हेडलाइंस। सुनिए शुभम तिवारी से।
आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह के घर पर ईडी की रेड, छापेमारी की वजह अब तक साफ नहीं। न्यूज़ क्लिक वेबसाइट के फाउंडर पुरकायस्थ और एचआर हेड अमित चक्रवर्ती गिरफ्तार, गैर कानूनी गतिविधि और चीनी फंडिंग के केस में छापा, 30 लोकेशंस पर कार्रवाई। महाराष्ट्र के दो अस्पतालों में तीन दिन में 50 की मौत, इनमें 18 बच्चे, अभी 70 मरीजों की हालत गंभीर, परिजनों ने लापरवाही का आरोप लगाया। कृषि भवन में धरना दे रहे टीएमसी नेताओं को पुलिस ने हटाया, अभिषेक बनर्जी का आरोप, महिलाओं से हुई बदसलूकी। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे आज जाएंगे छत्तीसगढ़ के रायगढ़, जनसभा को यहां करेंगे संबोधित। इस साल खड़गे का यह पांचवां छत्तीसगढ़ दौरा। आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग आज से शुरू, 6 अक्टूबर को नतीजों की होगी घोषणा। इटली के वेनिस में बस ओवरपास से गिरी, 21 की मौत, इनमें दो बच्चे, 18 लोग घायल। अमेरिकी संसद के अध्यक्ष पद से हटाए गए रिपब्लिकन सांसद केविन मैकार्थी, अमेरिकी इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ। और एशियन गेम्स में आज ऑल टाइम बेस्ट रिकॉर्ड तोड़ सकता है भारत, नीरज और लवलीना गोल्ड के लिए खेलेंगे। अब तक 15 गोल्ड सहित उनहत्तर मेडल भारत ने जीते।
उत्तर प्रदेश देश का चौथा सबसे बड़ा राज्य, कुल क्षेत्रफल दो लाख तिरालीस हजार दो सौ नब्बे स्क्वायर किलोमीटर है। साल 2000 में इससे अलग होकर एक नया राज्य बना उत्तराखंड, लेकिन उसके बाद से भी UP को दो, तीन या चार हिस्सों में बांटने की मांग उठती रही है। और ताज़ा बात छेड़ी है भाजपा सांसद और केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान ने।
मैं खोल के कहता हूं हमेशा पश्चिम उत्तर प्रदेश अलग बनना चाहिए, मेरठ की राजधानी होनी चाहिए। आठ करोड़ की आबादी है, बहुत छोटे छोटे प्रदेश हैं। जिस दिन पश्चिम उत्तर प्रदेश अलग बन जाएगा, ये इस देश का सबसे अच्छा प्रदेश होगा।
संजीव बालियान के इस बयान का सबसे पहला विरोध भी भाजपा नेता की ओर से ही आया। संगीत सोम को सुनिए।
कोई नहीं चाहता कि यहाँ पश्चिम उत्तर प्रदेश के नाम पर मिनी पाकिस्तान बने। हर आदमी चाहता है कि पश्चिम का विकास हो, पश्चिम में लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हो, जो आज है।
तो जहाँ संगीत सोम को मिनी पाकिस्तान का खतरा है तो वहीं कांग्रेस नेता अजय राय को लगता है कि ये मुद्दे को भटकाने के लिए भाजपा की ओर से बस एक शिगुफा छोड़ा गया है।
ये क्या है? इसको केवल भ्रमित करने के लिए आप पूर्वा कभी पूर्वांचल की बात करते हो, कभी पश्चिमांचल की बात करते हो। आप नौ साल हो गए अभी तक बैठे थे, क्यों नहीं किया आपने? पहले करना चाहिए था ना, आज क्यों कर रहे हो?
तो आज कांग्रेस भले ही इसे ध्यान से भटकाने वाला मुद्दा बता रही हो, लेकिन साल उन्नीस सौ तिरपन में जवाहरलाल नेहरू यूपी को चार हिस्सों में बांटने की वकालत कर चुके हैं। बी आर आम्बेडकर भी यूपी को तीन हिस्सों में बांटने के पक्ष में थे। 2012 के विधानसभा चुनावों से पहले तब की मुख्यमंत्री मायावती ने यूपी को चार हिस्सों में बांटने का प्रस्ताव भी विधानसभा में पास करा लिया था। उसके बाद से ये मामला राजनीतिक रूप से ठंडे बस्ते में चला गया था। आज केंद्र और राज्य में भाजपा की सरकार है। मामला ये है कि भाजपा के भीतर भी इस मुद्दे पर अलग अलग राय रही है। फ़िलहाल इस पर बीजेपी का क्या स्टैंड है, इसे समझने के लिए हमने बात की लखनऊ में मौजूद aaj tak radio रिपोर्टर कुमार अभिषेक से।
देखिए, राज्यों के बंटवारे को लेकर यूँ तो बीजेपी हमेशा से छोटे राज्यों की पक्षधर रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश के बंटवारे को लेकर बीजेपी के स्टैंड अब बिल्कुल साफ है कि वो इस पर और बंटवारा नहीं चाहती है। दरअसल 1911 में जब मायावती सत्ता में थी, तब उन्होंने एक प्रपोजल दिया था कि हरित प्रदेश, बुंदेलखंड, अवध और पूर्वांचल को अलग-अलग चार राज्यों में, चार प्रदेशों में बांटा जाए, चार राज्य बनाए जाएं। लेकिन उनके इस प्रपोजल का को लगभग खारिज ही मान लिया गया था। बीजेपी ने तब भी इसका विरोध किया था और आज भी बीजेपी अब उत्तर प्रदेश को और बांटने की, आ, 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 की जो कोशिश है उसके खिलाफ में रही है। आ, दो साल दो साल पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने साफ-साफ यूपी के किसी भी बंटवारे का विरोध किया था और अपना स्टैंड बिल्कुल साफ कर दिया था कि बीजेपी जो है वो जोड़ने में यकीन रखती है, बांटने में नहीं। इसलिए उत्तर प्रदेश का अब और बंटवारा बीजेपी कतई नहीं चाहती। लेकिन जिस तरीके का मुद्दा अब उठा है, बीजेपी के ही मुजफ्फरनगर के सांसद संजीव बालियान ने उठाया है और उसका जो विरोध किया है संगीत सोम ने, वो भी जिस आधार पर किया है वो मुस्लिम मिनी पाकिस्तान बन जाएगा, यानी कि मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है, इसलिए इसने एक तरीके से इस मामले में नया रायता फैला दिया है और बीजेपी को अब इस पर मुझे लगता है कि एक क्लियर स्टैंड फिर से लेना पड़ेगा।
अभिषेक, आपने रायते का जिक्र किया, क्या ये रायता भाजपा के लिए चुनाव में स्वाद खराब कर सकता है?
निश्चित तौर पर 2024 का चुनाव सर पर है और 2024 में में BJP की का बहुत कुछ दांव पर लगा है क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी का चुनाव है। लेकिन ये BJP की तरफ से उठाया हुआ मुद्दा नहीं है। ये मुद्दा दरअसल उठाने पर जब संजीव बालियान ने इस मुद्दे को उठाया और संगीत सोम ने एक नए तरीके से इसका जवाब दिया, तो ये BJP के BJP ने इंटरनल तौर पर दो मुद्दों को एड्रेस करने की कोशिश की है अपने कंस्टिट्यूएंसी के लिए, यानी कि अपने जो उसके वोट बैंक है उसके लिए। एक, मुझे बहुत इसमें गंभीरता नहीं दिखाई देती जो संजीव बालियान ने कहा है कि पूर्वा पश्चिम को एक अलग राज्य बनाया जाना चाहिए। दरअसल उन्होंने अपने लोगों के या पश्चिमी उत्तर प्रदेश के उन लोगों के के जो कंसर्न्स हैं कि उत्तर प्रदेश में अगर कोई छोटा सा भी अगर केस मुकदमा हो जाता है तो उन्हें हाई कोर्ट के लिए लखनऊ आना पड़ता है और इतनी दूर, यानी कि आप मान लें कि तकरीबन 500 किलोमीटर दूर आना पड़ता है, तो वो अपने लोगों के उन्होंने मुद्दे उठाए। अब उसका जवाब संगीत सोम ने दिया कि नहीं जी, अगर ये बन गया तो ये मिनी पाकिस्तान हो जाएगा, और उसकी वजह यह है कि मुस्लिम्स की तादाद अच्छी खासी आ, मानी जाती है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में और बहुत हद तक तो कई जगहों पर वो मेजोरिटी में है। तो BJP ने एक साथ दो मुद्दों को उठा लिया। अब अपने लोगों को भी संतुष्ट करने की कोशिश है कि बहुत दूर है लखनऊ, इसलिए इसका कुछ हल निकाला जाए, और दूसरा ये कि देखो जी मुस्लिम्स बहुत ज्यादा हैं तो ये मिनी पाकिस्तान हो जाएगा। तो वो अपनी जो उनकी कोर कंस्टिट्यूएंसी है BJP की, जो हिंदुत्व वाली जो उनके लोगों की, उसको एड्रेस करने की एक कोशिश है। मुझे नहीं लगता कि BJP को इसका कोई बहुत ज़्यादा नुकसान या परेशानी BJP को इसके लिए होने जा रही है, क्योंकि BJP का स्टैंड अभी तक बड़ा क्लियर है कि वो कोई बंटवारा उत्तर प्रदेश का नहीं चाहती।
जी, और BJP का स्टैंड क्लियर है, लेकिन बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं उनका क्या कहना है इस मुद्दे पर?
देखिए, अगर देखा जाए तो बाकी स्टेक होल्डर्स की अगर हम बात करें तो जितनी दूसरी पार्टियाँ हैं, कोई पार्टी उत्तर प्रदेश का बंटवारा नहीं चाहती है। समाजवादी पार्टी ने साफ-साफ इसका विरोध किया है, वो कतई इसका उत्तर प्रदेश को बांटने के मूड में नहीं है। हालाँकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश को देखा जाए तो वहाँ समाजवादी पार्टी का आधार कम है, बावजूद इसके वो नहीं चाहती कि वो उत्तर प्रदेश का बंटवारा हो। और आज उसके प्रवक्ता ने साफ कह दिया कि हम ऐसे किसी भी बंटवारे के खिलाफ हैं। कांग्रेस पार्टी भी ऐसे किसी बंटवारे में साथ नहीं देगी, उसने भी आज साफ कर दिया। लेकिन बसपा का एक स्टैंड रहा है, बीएसपी पहले से उत्तर प्रदेश को चार भागों में बांटने को लेकर के उनका एक स्टैंड रहा है और 2011 में बाकायदा उन्होंने प्रपोजल मूव भी किया था। तो बीएसपी की तरफ से अब इसे लेकर के तो कोई नया बयान नहीं सामने आया है, लेकिन अगर स्टेक होल्डर्स की ही बात करें तो सभी मोर और लेस कमोवेश इस बात पर एकमत है कि उत्तर प्रदेश के बंटवारे को अब मंजूरी नहीं दी जानी चाहिए। आ, लेकिन सियासत है, कभी भी कोई भी मुद्दा ऊपर आ सकता है। ऐसे में इस पर नज़र तो लोगों की ज़रूर बनी होगी, इसकी इसको लेकर चर्चाएँ ज़रूर होंगी, लेकिन फिलहाल मुझे उत्तर प्रदेश का बंटवारा कोई बहुत बड़ा मुद्दा बनता हुआ दिखाई नहीं देता, ना ही बंटवारे की कोई ऐसी स्थिति बनती दिखाई देती।
शुक्रिया कुमार अभिषेक। 1956 में राज्य पुनर्गठन आयोग ने जो अपनी रिपोर्ट बनाई थी, उसमें उत्तर प्रदेश को छोटा करने का ज़िक्र नहीं था। आयोग के सदस्य के एम पणिकर ने अपनी असहमति जताई थी और आगरा नाम से एक अलग राज्य बनाने की मांग भी की थी। और अलग राज्य बनाने की बात चल रही है तो साल 2014 में भी एक राज्य बना था, तेलंगाना। इसे आंध्र प्रदेश से अलग कर बनाया गया था। साल 2014 में ही भारतीय जनता पार्टी केंद्र की सत्ता में आई थी और तभी से लगभग सभी राज्यों में सरकार में आती जाती रही है। तेलंगाना उन कुछ एक प्रदेशों में से है जहाँ भाजपा का विजय रथ थम जाता है। ऐसा इस बार ना हो, इसलिए भाजपा तैयारी में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही है। और इसी सिलसिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल निजामाबाद में थे। चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने सीधे मुख्यमंत्री के chandrashekhar rao पर निशाना साधा।
आपके नेतृत्व में देश प्रगति कर रहा है, हम भी एनडीए का हिस्सा बनना चाहते हैं, आप हमें एनडीए में शामिल कर दीजिए। मैंने कहा आगे क्या? बोले हैदराबाद में म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में हमारी मदद कर दीजिए। मैंने kcr को कहा आपके कारनामे ऐसे हैं, मोदी आपके साथ जुड़ नहीं सकता।
kcr की पार्टी भारत राष्ट्र समिति ने प्रधानमंत्री के दावे का खंडन कर दिया था और उनके नेता के टी रामाराव ने BJP को झूठ की फैक्ट्री कहा और प्रधानमंत्री को व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का चांसलर। तो चुनाव से पहले सीधे सीधे kcr पर हमला बोलकर भाजपा किस तरह का चुनावी लाभ उठाना चाहती है और इसके पीछे की रणनीति को समझने के लिए हमने बात की हैदराबाद में मौजूद aaj tak radio रिपोर्टर अब्दुल बशीर से।
ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बताया कि हैदराबाद म्युनिसिपल चुनाव में जब BJP ने लगभग 48 सीट्स, डेढ़ सौ में से 48 सीट्स उन्होंने प्राप्त की थी और बीआरएस जो तब टीआरएस थी, उन्होंने लगभग 56 सीट्स को हासिल किया था। इस वक्त में मेजॉरिटी मार्क कोई रीच नहीं हुआ था। There was no single largest party जिसने मेजॉरिटी मार्क को क्रॉस किया था, तो सपोर्ट जरूरी था। तब kcr ने प्रधानमंत्री मोदी से रिजल्ट आने के लगभग 10 दिन के अंदर ही, मैं समझता हूँ दिसंबर 12 को उन्होंने उनसे दिल्ली में मुलाकात की और वहां पर जो बातचीत हुई उसका पीएम मोदी ने खुलासा किया कि kcr ने ये बताया कि एनडीए का जो काम है वो बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है, प्रोग्रेसिव वर्क है, वो उससे संतुष्ट है और एनडीए से जुड़ना चाहते हैं। तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनको साफ इनकार कर दिया, एनडीए में एंट्री देने से मना किया और ये बताया कि बीआरएस, जो तब टीआरएस थी, ये करप्ट पार्टी है जो सिर्फ परिवारवाद पर चल रही है। तब से kcr ने अपना जो है दूसरा तरीके का रंग बताना शुरू किया। उन्होंने कभी मीटिंग्स अटेंड नहीं किए जहाँ पर ऑफिशियल प्रोग्राम्स होते हैं, जहाँ पर चीफ मिनिस्टर को होना चाहिए, वहां पर वो मौजूद नहीं रह रहे हैं, क्योंकि यही वजह है कि उन्होंने एनडीए में उनको शामिल करने से मना कर दिया। तो ये पूरी जो है ये खुलासा जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया, अब तेलंगाना पॉलिटिक्स में kcr पर कई सारे आरोप है कि वो एक भरोसेमंद पॉलिटिशियन नहीं रहे हैं और इसी के चलते अभी जब ये खुलासा आता है तो कांग्रेस को लगता है कि इससे कुछ फायदा होगा और BJP को भी इसका कुछ फायदा होगा। कांग्रेस लगातार ये आरोप लगाते आई है कि बीआरएस और BJP एक साथ है, बैकडोर में ये लोग साथ में काम कर रहे हैं, बट आगे से एक दूसरे पर जो है निशाना साध रहे हैं। तो ये क्लेम जो कांग्रेस करती आई है, इसको जो है एक सपोर्ट है, जैसे बोलते हैं कि एक, एक सपोर्ट मिल गया है कांग्रेस को, एक, एक एविडेंस मिल गया है कि kcr की पहले से आ, क्या इच्छा जाहिर थी या क्या इच्छा थी, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज की निजामाबाद की सभा में बता दिया।
अब्दुल, जब से तेलंगाना का निर्माण हुआ है तब से ही kcr मुख्यमंत्री हैं। आपने हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इलेक्शन का भी जिक्र किया। कहा जाता है कि इससे साबित होता है कि kcr पहले से कुछ कमज़ोर हुए हैं, तो इसका सबसे पहला फ़ायदा किसको मिलता दिखता है?
देखिए, इसका फायदा अगर हम बात करें तो ये एक राजनीतिक एक पेज है। दो महीने में चुनाव होने वाले हैं। हर दिन हर पार्टी हर कोशिश कर रही है कि वो अपना स्थान पहले नंबर पर ले जाए या रखे। देखिए, पहले जो चुनाव हुए थे 2018 में, तो उसमें पोजीशन सेकंड पोजीशन के लिए जो है चुनाव लड़ा गया था। ऐसा कांग्रेस और BJP का जो रूट मैप था वो दिखाई पड़ा था। लेकिन इस बार तीनों पार्टी साफ-साफ ये क्लेम कर रही है कि वो सरकार बनाएंगे और वो पावर में आएंगे। तो अभी हम जो राजनीतिक हालात देखते हैं राज्य में, जैसे कई सारे इंस्टेंसेस मैं आपको बताता हूँ कि बीआरएस एमएलए जिनको पार्टी ने टिकट दिया, जैसे मैनमपल्ली हनुमंत राव है जो मलकाजगिरी के बीआरएस के एमएलए थे, हैं अभी भी, और उनको आने वाले चुनाव के लिए बीआरएस ने पार्टी टिकट दिया। वो नाराजगी, बीआरएस से नाराजगी जताते हुए कांग्रेस पार्टी ज्वाइन की। इसी प्रकार से कई सारे लीडर्स हैं जो मास लीडर्स हैं, जो कांग्रेस की तरफ देख रहे हैं, ना कि BJP की तरफ। तो इससे ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं यहाँ के लीडर्स हो या आम जनता हो, उनको बीआरएस के खिलाफ कांग्रेस थोड़ा मजबूत होती दिखाई दे रही है। लेकिन हम ये क्लेम जो है नहीं रिफ्यूज कर सकते हैं कि BJP भी एक तरीके से जब से हैदराबाद के म्युनिसिपल चुनाव हुए हैं तब से काफी अच्छी तरीके से परफॉर्म करती रही है स्टेट में।
बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल बशीर। प्रधानमंत्री ने कल चुनावी सौगात देते हुए निजामाबाद में 8000 करोड़ रुपए की अलग अलग विकास परियोजनाओं का भी लोकार्पण किया और 6000 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया एनटीपीसी के 800 मेगावाट बिजली केंद्र का उद्घाटन भी किया। और अब बढ़ते हैं हमारी आखिरी खबर की ओर। आपका और हमारा रिश्ता इंटरनेट की डोर से ही बनता है और ये डोर पिछले एक साल में और मजबूत हुआ है। खबर ये है कि भारत में एवरेज इंटरनेट स्पीड चार गुना तेज हो गया है। ब्रॉडबैंड और मोबाइल इंटरनेट नेटवर्क की स्पीड की जानकारी देने वाली कंपनी ओकला एक रिपोर्ट लेकर आई है, जो ये कहती है कि Bharat speed test global index में बहत्तर पायदान चढ़कर सैंतालीसवें स्थान पर पहुंच गया है। इस लिस्ट में भारत अपने कई पड़ोसी देशों से आगे है, वहीं जापान अट्ठानवे, ब्रिटेन बासठ, मैक्सिको नब्बे स्थान पर भारत से पीछे खड़ा है। पिछले साल के सितंबर तक भारत में औसत डाउनलोड स्पीड 13.87 एमबीपीएस की हुआ करती थी, जो अब 50 एमबीपीएस तक पहुंच गई है। अगर भारत के राज्यों की बात करें तो इसमें जम्मू और कश्मीर सबसे ऊपर है। वहां औसत एवरेज इंटरनेट स्पीड 150 एमबीपीएस है। एक साल के भीतर आई इस तेजी के कारणों को समझने के लिए हमने बात की aaj tak radio के टेक जर्नलिस्ट मानस तिवारी से।
सबसे बड़ी वजह है कि फाइव जी रोल आउट हो गया है, क्योंकि जो रिपोर्ट है ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पर है। तो जो पिछले साल अगस्त तक हमारे पास क्योंकि फाइव जी नहीं था, सिर्फ फोर जी था, तो ऑब्वियसली जो हमारी एवरेज इंटरनेट स्पीड थी वो काफ़ी कम थी। अगर मैं इस रिपोर्ट के हिसाब से जाऊँ, जो एवरेज स्पीड थी करीब चौदह एम बी पी एस के आसपास, चौदह भी नहीं थी, मतलब साढ़े तेरह के आसपास, साढ़े तेरह से चौदह के बीच में थी। अब अगस्त के बाद क्या हुआ, एक अक्टूबर को पिछले साल फाइव जी रोल आउट हुआ था, और फाइव जी रोल आउट होने के बाद करीब चार गुना हमारी जो स्पीड में हमने फ़र्क देखा है। और ये, ये ध्यान रखने वाली बात भी है कि फाइव जी अभी तक हर जगह पहुंचा नहीं है इंडिया में, और जहां पहुंचा है वहां पर भी हर एरिया में नहीं है। फॉर एग्जांपल मैं अगर दिल्ली एन सी आर की बात करूँ, दिल्ली एन सी आर में हर एक जगह फाइव जी नहीं मिलता है। तो इवन दो कि अभी कंप्लीट रोल आउट नहीं हुआ है, शायद बीस पच्चीस तीस परसेंट रोल आउट हुआ है, तब भी हमारी स्पीड में इतना फ़र्क पड़ा है कि जो एवरेज स्पीड है वो करीब चार गुना बढ़ गई है। और अभी तेरह, साढ़े तेरह, साढ़े तेरह, चौदह से पचास एम बी पी एस वाला जो हमने मार्क है वो हमने ब्रीच कर लिया है। और उसी की वजह से जो प्राइमरी रीज़न है, उसी की वजह से जो है आपने देखा कि सेवेंटी टू जो प्लेसेस की आप बात कर रहे हो कि जो गेन हमने करी है वो हुई है। दूसरा फैक्टर इसमें आता है कि एक तो चलो रोल आउट तो हुआ ही हुआ, बट पिछले दस महीने या एक साल में आ, वो जो रोल आउट है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको भी और बेटर बनाया है, उसका डिप्लॉयमेंट भी बेटर हुआ है। आप हर दस पंद्रह दिन में पढ़ते हो कि नए चार जगहों पर रोल आउट शुरू हो गया या नई छः जगहों पर रोल आउट शुरू हो गया, तो उससे भी फ़ायदा पड़ा है। कई टेलीकॉम ऑपरेटर्स ने, फॉर एग्जांपल जियो ने जैसे स्टैंड अलोन नेटवर्क्स लगाए हैं, यानी कि अलग से टावर लगाए हैं फाइव जी के, तो उसका फ़ायदा हुआ है। एक और चीज़ फैक्टर इन करो कि अभी तो वोडाफोन आइडिया ने करी नहीं है five G services roll out India के अंदर, सिर्फ एयरटेल और जियो कर रहे हैं। तो एक टेलीकॉम बेस है, टेलीकॉम यूज़र्स का बेस है जिनको भी फाइव जी का एक्सेस ही नहीं है। तो इसमें पोटेंशियल और भी है अभी अभी तो पचास एम बी पी एस पहुँचे हैं, हो सकता है अगले साल जो रिपोर्ट आए तब तक हम और दस पंद्रह पर एम बी पी एस का जो गेन देखें और उसकी वजह से और पंद्रह बीस पोजिशंस जो है हमारी वो जंप हो जाएँ।
मानस, आपसे बात करते हुए ये ख्याल आया कि यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो जो बढ़ी हुई इंटरनेट स्पीड है उससे क्या अंतर आ जाता है? मतलब तेरह एम बी पी एस की स्पीड भी ठीक ही है।
एक जनरल यूज़र के दिमाग में सबसे पहले आज के डेट में कंटेंट ही आता है कि कंटेंट इतना ज़्यादा हमारे लाइफ में आ गया है, हम हर चलते फिरते पॉडकास्ट सुन रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, गाने सुन रहे हैं। गाने भी स्ट्रीम होते हैं, पहले तो डाउनलोड करते थे, तो अगर बफर नहीं हो रही कोई चीज़ तो हमें लगता है कि यार इंटरनेट स्पीड का डायरेक्ट फ़ायदा हो रहा है। बट ये बहुत लो लेवल या बेसिक लेवल यूज़ केस है हाई इंटरनेट स्पीड का। हाँ, ऑब्वियसली इसका फ़ायदा ये होगा कि अगर पहले मैं टेन एट्टी पी में या फुल एच डी में कोई वीडियो देखता था, अब मैं फोर के में कंज्यूम कर पाऊँगा कि वो मेरे बफरिंग में टाइम कम लगेगा। बट अगर आप इसके और ब्रॉडर यूज़ केसेस देखो कि आप जैसे कोई नेविगेशन सिस्टम यूज़ करते हो, वो अब पहले से ज़्यादा फास्ट और एक्यूरेट हो जाएगा बिकॉज इंटरनेट स्पीड ज़्यादा स्टेबल है। जो भी आपने फ़ोन के अंदर यूटिलिटी ऐप्स, दूसरी ऐप्स, बैकग्राउंड ऐप्स रन कर रहे हो, बैकग्राउंड प्रोसेस रन कर रहे हो, जहाँ पर भी इंटरनेट की यूज़ केस होता है, वो सब आपको पहले से बेटर और फास्ट मिलेंगी। और ये तो कंज्यूमर लेवल पर हो गया। अगर आप बिजनेस या एंटरप्राइज लेवल पर जाओगे तो वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा दूसरे यूज़ केसेस हैं फाइव जी के। क्लाउड गेमिंग हो गया फॉर एग्जांपल, चलो आ, पहले जो हम गेमिंग की बात करते थे कि इंडिया में हमें डाउनलोड करके खेलने पड़ते थे ना, बेसिकली हम ऑनलाइन, अब ऑनलाइन आप क्लाउड गेमिंग कर पा रहे हो, आपको फ़ोन में डाउनलोड करने की ही ज़रूरत नहीं है। कंटेंट जो है, एक तो हो गया कंजम्पशन जिसकी बात आपने करी, एक हो गया कि इससे ना नए कंटेंट पैटर्न्स, स्टाइल्स जो है या नई कंटेंट टेक्नोलॉजी जो है, अब आप उसको भी डिस्कवर कर सकते हो, उसको भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। बिकॉज आपको let's say four K Dolby Vision फलां ढिमका फॉर्मेट के अंदर वीडियो देखनी है, पहले आपके पास वो इंटरनेट स्पीड ही नहीं थी जो उसको सपोर्ट कर पाती, आज आप वो सारे एक्सपीरियंसेस ले पाओगे। सेम फॉर ऑडियो और हेल्थ केयर के अंदर, एजुकेशन के अंदर, इन सब के अंदर बहुत सारे यूज़ केसेस हैं। एक साल में मैं ये नहीं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा कुछ बदल गया या बहुत फ़ायदा हो रहा है, बहुत अभी इनिशियल स्टेज है, बट धीरे धीरे फ़ायदा होना शुरू होगा इसका।
वैसे इस रिपोर्ट में मानस ये भी कहा गया है कि जम्मू और कश्मीर में मोबाइल इंटरनेट की जो एवरेज स्पीड है वो सबसे ज़्यादा है, तो इस राज्य और इंटरनेट की जो इमेज है वो तो इस आंकड़े से बिल्कुल उलट है, तो फिर भी ये कैसे संभव हुआ?
यार ये अब मैं इसमें ना कोई टेक्निकल रीज़न ढूंढ पाना बड़ा मुश्किल है। थोड़ा सा एक कॉमन सेंस अगर यूज़ करें कि भाई कश्मीर एक बहुत टूरिस्टी प्लेस है, वहाँ बहुत टूरिज़्म को प्रमोट करते हैं, बहुत सारे फॉरेन टूरिस्ट भी आते हैं, इंडिया से भी लोग जाते हैं, तो शायद उस हिसाब से वहाँ पर उस तरह की कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराई जा रही है कि अगर कोई बाहर से वहाँ आए तो उसे स्ट्रगल ना करना पड़े, उससे वो आ, जो सर्विसेज है वो जेनुइनली मिलती रहें। और ये भी देखना होगा कि कई सारे जो बड़े शहर हैं, फॉर एग्जांपल दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर, हो सकता है यहाँ पर इंटरनेट जो सर्विसेज है वो ज़्यादा दुरुस्त हों कश्मीर के मुकाबले, लेकिन क्योंकि इतने सारे लोग यूज़ कर रहे हैं तो बैंडविड्थ के इश्यूज़ भी कई बार हो जाते हैं कि इतना बड़ा यूज़र को आप केटर कर रहे हो कि वो स्पीड्स जो है उस लेवल तक पहुँच नहीं पाती हैं। कश्मीर में हो सकता है कंपैरेटिवली कम यूज़र्स हों। So all these factors are there.
बहुत बहुत शुक्रिया मानस तिवारी।
और देश दुनिया के अखबारों में छपी आज की बड़ी खबरों को सुनने का वक्त हो गया है। बताइए शुभम।
गुड मॉर्निंग सभी राष्ट्रीय हिंदी या अंग्रेज़ी अखबारों में अलग अलग खबरों को प्राथमिकता दी गई है। दैनिक भास्कर ने जातिगत आंकड़ों पर जो सियासत हो रही है, उसे अपनी पहली सुर्खी बनाया है। अखबार ने लिखा है कि कल प्रधानमंत्री जब छत्तीसगढ़ के बस्तर में अपना भाषण दे रहे थे तो उन्होंने कहा कि कांग्रेस जितनी आबादी उतना हक की बात तो कर रही है, लेकिन क्या वो अल्पसंख्यक विरोधी है? अगर वो अल्पसंख्यक विरोधी है तो इसकी घोषणा करे। प्रधानमंत्री का तर्क था कि अगर आबादी के हिसाब से ही पहला हक तय होना है तो क्या सबसे पहले बड़ी आबादी हिंदुओं को अपने हक के लिए आगे आ जाना चाहिए? लेकिन प्रधानमंत्री छत्तीसगढ़ में जब ये सब बोल रहे थे, उनकी सरकार ही में सहयोगी अपना दल की नेता अनुप्रिया पटेल इससे अलग लाइन ले रही थी। उन्होंने कहा कि जातीय जनगणना होनी चाहिए और ये समय की मांग है। उधर बिहार में कल इसी मसले पर सर्वदलीय बैठक बुलाई गई। सभी पार्टियों के लोग वहाँ पे थे, दो ढाई दो ढाई घंटे मीटिंग चली। भाकपा माले और एआईएमआईएम ने आरक्षण बढ़ाने की मांग की है। दैनिक भास्कर में ये खबर है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि वो इस पर विचार करेंगे। बहुत विचार के बाद शायद भारत ने कनाडा के 41 राजनयिकों को भारत छोड़ने का अल्टीमेटम दिया है। भारत ने कनाडा पर एक और एक तरह से कूटनीतिक हमला ये किया है और एक रिपोर्ट के अनुसार, जो कि कई जगहों पर है, मैं दैनिक भास्कर के हवाले से बता रहा हूँ क्योंकि ये जातिगत जनगणना वाली खबर के ठीक बगल में अखबार ने इसे जगह दी है। भारत ने कनाडा को कहा है कि वह नई दिल्ली के अपने उच्चायोग के बासठ में से इकतालीस राजनयिकों को हटाए। कनाडा को 10 अक्टूबर तक इसके लिए अल्टीमेटम दिया गया है। यदि इसके बाद भी वे भारत नहीं छोड़ते हैं तो उनकी कूटनीतिक प्रतिरक्षा जो है, एक एज ए डिप्लोमेट आपकी, आपके लिए जो आपको एक इम्यूनिटी हासिल होती है, वो वापस ले ली जाएगी। वहीं एक खबर जनसत्ता के हवाले से कि सोना एक दिन में एक हज़ार चौवालीस रुपये सस्ता हुआ है और पाँच महीने में इसकी कीमत चार हज़ार नौ सौ इकहत्तर रुपये तक गिर चुकी है। त्यौहार का सीजन आ रहा है और इससे पहले सोने और चांदी की जो चमक है वो फीकी पड़ती हुई दिख रही है।
न्यूज़ वेबसाइट न्यूज़ क्लिक से जुड़े कई पत्रकारों के घर पर कल जो छापेमारी हुई पूरे दिन वो सुर्खियों में रहा और आज कई अखबारों ने इसे प्रमुखता से जगह दी है। मैं इंडियन एक्सप्रेस अखबार देख रही हूँ। इस दौरान कुछ गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं। इसमें न्यूज़ क्लिक के फाउंडर और एडिटर इन चीफ हैं प्रबीर पुरकायस्थ और ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के हेड हैं अमित चक्रवर्ती। एनसीआर मुंबई कुल 50 लोकेशंस पर जो है पूरे दिन छापेमारी चली और उसके बाद पुलिस ने कहा है कि कुल छियालीस सस्पेक्ट्स को है वो क्वेश्चनिंग हुई है उनके साथ और उनके जो डिजिटल डिवाइसेस हैं वो सीज़ कर लिए गए हैं।
खुशबू, एक खबर मैं इंडियन एक्सप्रेस के हवाले से बता रहा हूँ कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के दिल्ली आने के बाद से अलग अलग कयासबाजियों का दौर शुरू हो गया है वहाँ की राजनीति में, क्योंकि आ, कल एक कैबिनेट की बैठक थी और उसमें अजित पवार के गैर हाजिर होने की बात लिखी और कही जा रही है। हालाँकि वजहें ये गिनाई जा रही हैं कि उनकी चूँकि तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी तो इसलिए वो मीटिंग में मौजूद नहीं थे। इस तरह की चर्चाएँ हैं कि एक बैठक हुई थी मुख्यमंत्री के घर पर जिसमें एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस और अजित पवार मौजूद थे, लेकिन वहाँ पर एनसीपी के जो मिनिस्टर्स हैं उनको कुछ और अधिकार देने को लेकर एक सहमति नहीं बन सकी और इससे तलखी की बात कही जा रही है। जनसत्ता पर एक खबर है कि महाराष्ट्र में सरकारी अस्पताल में 24 घंटे में 18 लोगों की मौत। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजीनगर स्थित सरकारी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल की ये खबर है और यहाँ मंगलवार सुबह आठ बजे तक 24 घंटे के भीतर कम से कम 18 लोगों की मौत दर्ज की गई है। एक अधिकारी के हवाले से जनसत्ता ने यह जानकारी छापी है। इससे पहले मराठवाड़ा ही के नांदेड़ स्थित डॉक्टर शंकर राव चौहान सरकारी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में 30 सितंबर से 1 अक्टूबर के बीच 24 घंटे में 24 मौतें दर्ज की गई थी और इसके बाद 1 से 2 अक्टूबर के बीच सात और मौत दर्ज की गई, जिससे 48 घंटे में कुल मृतकों की संख्या इकतीस हो गई है। कांग्रेस ने नांदेड़ की घटना की व्यापक जांच की मांग की है।
कल एशियन गेम्स में दसवें दिन भारतीय एथलीट्स ने दो गोल्ड जीते हैं। शुभम भास्कर पर मैं ये खबर पढ़ रही हूँ। जैवलिन थ्रो में अन्नू रानी ने 62.92 मीटर दूर तक भाला फेंककर ये गोल्ड जीता। वहीं पारुल चौधरी ने 5000 मीटर की दौड़ में ये गोल्ड जीता है। ओवरऑल मेडल टैली में देश के नाम 15 गोल्ड 26 सिल्वर और 28 ब्रॉन्ज समेत कुल उनहत्तर मेडल हो गए हैं शुभम।
अंतर्राष्ट्रीय खबरों की बात आज साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की एक खबर से। यहाँ बैंकॉक में गोलीबारी की घटना हुई। हालांकि इस पर जानकारी बदलते रही। एक शॉपिंग मॉल में जो गोलीबारी हुई उसमें केवल एक व्यक्ति की मौत हुई है। केवल एक इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि पहले जो इमरजेंसी सेंटर की वहाँ की डायरेक्टर हैं, उन्होंने मीडिया से कहा था कि हमले में तीन लोग मारे गए हैं। इस हमले में छः लोग घायल हुए हैं, जिनमें से दो की हालत गंभीर बनी हुई है। पुलिस ने इस मामले में एक नाबालिग को गिरफ्तार किया है। हालांकि अभी तक हमले की वजह पता नहीं चल सकी है। दी काठमांडू पोस्ट पर एक खबर है, कल मंगलवार को दोपहर में जो भूकंप के झटके आए उसका केंद्र नेपाल के बझांग के चैनपुर में था और ये भूकंप छः दशमलव तीन तीव्रता का था। अखबारों में जो तस्वीरें हैं उसमें कई इमारतें नेपाल के आसपास की गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त दिख रही हैं। इस भूकंप में नेपाल में अभी तक दो लोगों के घायल होने की खबर है। The Guardian, New York Times और सभी अखबारों में तीन वैज्ञानिकों को जो फिजिक्स में नोबेल मिला है उसकी जानकारी है। ये नोबेल प्राइज़ प्रकाश के सबसे छोटे क्षणों को कैप्चर करने के लिए जो प्रयोग हुआ उस प्रयोग को करने वाले वैज्ञानिकों को मिला है। पुरस्कार पाने वाले जो वैज्ञानिक हैं उनका नाम है पियर अगस्तिनी, फेरेंक काउज और एन लहुलिए।
और आज 4 अक्टूबर की तारीख को इतिहास में किस लिए याद करते हैं ये भी जान लेते हैं। आज ही का दिन था वो 1977 में जब अटल बिहारी वाजपेयी ने यूएन महासभा को हिंदी में संबोधित किया था। ये इतिहास में पहली बार था जब यूएन के मंच से किसी नेता ने हिंदी में अपना भाषण दिया था। 1957 में सोवियत संघ ने स्पुतनिक वन लॉन्च किया था। अठारह में हिंदी के प्रमुख साहित्यकार रामचंद्र शुक्ल का जन्म हुआ। पूरी दुनिया में हर साल आज ही के दिन वर्ल्ड एनिमल डे यानी विश्व पशु दिवस मनाया जाता है और इस दिन दुनिया भर के पशु कल्याण संगठन जो है वो पशु कल्याण के मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए कार्यक्रम आयोजित करते हैं। तो इसी के साथ वक्त हो गया है aaj ka din podcast यहीं ख़त्म करने का। कैसा लगा आपको बताइएगा ज़रूर। हमारा पता है radio at the rate aaj tak dot com. Show को प्रोड्यूस किया है कुंदन कुमार ने, साउंड डिज़ाइन कपिल देव सिंह का रहा। मेरा नाम ख़ुशबू कुमार है। अगली मुलाकात आपसे दस बजे के न्यूज़ बुलेटिन में होगी। और हाँ, व्हाट्सएप पर aaj tak radio का चैनल आ गया है, इस पॉडकास्ट के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, तो फटाफट उसे भी फॉलो करना है। अब ख़ुशबू कुमार को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।